Hello everyone, welcome to JK jobs alert. दोस्तों, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ लगभग पैंतालीस हज़ार वैकेंसी जो सेंट्रल गवर्नमेंट की है इस टाइम एक्टिव है और आपने अगर अभी तक उसमें Apply नहीं किया तो आपने Apply ज़रूर करना है। हो सकता है यहाँ से आपका फ्यूचर जो है चेंज हो जाए। तो चलिए दोस्तों, बहुत जल्दी वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको बताता हूं कि कैसे कैसे आपने Apply करना है और किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसीज है, ये सारी बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है और आपको लास्ट डेट कब है इस नोटिफिकेशन की। तो अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि यहाँ पे लेटेस्ट जॉब्स अपडेट आपको सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे। देखिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप टेलीग्राम को और व्हाट्सएप को ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहाँ पे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन देखने को मिलती है। सबसे पहले हम बात करें तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि टेरिटोरियल आर्मी के लिए थर्टीन पोस्ट के लिए वैकेंसीज आई है। Apply करने का लिंक आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। मैं आपको Apply कैसे करना है वो मैं आपको बाद में बताऊँगा। आपको पहले यहाँ पे देखने है इसकी लास्ट डेट क्या है, वो आप यहाँ पे ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। यहाँ पे ये जो वैकेंसीज हैं, कुछ वैकेंसी जो है Graduation वालों के लिए, कुछ 12th पास के लिए, कुछ 10th पास के लिए। तो आपको मैं पूरी डिटेल बताता चलूँगा। ये जो आप देख रहे हैं टेरिटोरियल आर्मी के लिए, ये जो है इसमें आप Graduate होने चाहिए। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट हम देख रहे हैं कि Army Infantry School के लिए वैकेंसीज हैं, 101 पोस्ट है और इसकी लास्ट डेट जो है ये आप नोट कर लीजिएगा 25 जुलाई है। प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना, अगर स्किप करोगे तो हो सकता है कोई नोटिफिकेशन ऐसी छूट जाए जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो। तो मैं एक एक अपडेट आपसे बताना चाहता हूँ। और नेक्स्ट जो आप फॉर्म देख रहे हैं जो लग रहे हैं हाई कोर्ट में लग रहे हैं Southern Command के लिए, Southern Command जो हाई कोर्ट है वहाँ पर पैंसठ वैकेंसीज आई है और इसकी भी 25 जुलाई को लास्ट डेट है। India Post के लिए 24 पोस्ट हैं और जिसमें 20 जुलाई को लास्ट डेट है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम चलते हैं Assam Rifles में। आपने हमारी पहले वाली वीडियोस नहीं देखी तो उसको भी आप चेकआउट कर लीजिएगा। इसमें 1380 वैकेंसीज है और इसमें 20 तारीख को यानी 20 जुलाई को ये लास्ट डेट है। इसमें 12th वाले भी एलिजिबल हुए। EPFO में आप देख रहे होंगे कि 65 Vacancies हैं और यहाँ पे 15 जुलाई को इसकी लास्ट डेट है। Graduation इसमें होने वाली है क्वालिफिकेशन। उसके बाद NPCIL में वैकेंसीज है, 177 Vacancies हैं और इसकी लास्ट डेट जो है 15 जुलाई है। आपके पास काफ़ी समय है, आप जाके इसको Apply कर लीजिएगा। AAI में वैकेंसीज आप देख रहे हैं कि 400 Vacancies है, ठीक है, और यह 14 जुलाई को इसकी लास्ट डेट है, आप इसमें Apply कर लीजिएगा। EPFO की तरफ से ही अनदर 57 Vacancies हैं जिनकी लास्ट डेट जो है 14 जुलाई को रहने वाली है, ठीक है। तो आ, मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको Apply करना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारी वैकेंसीज जो आती हैं उसमें आप Apply नहीं करोगे तो कैसे होगा। तो BRO में आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि BRO में 876 पोस्ट है, जिसमें लास्ट डेट जो है 14 जुलाई है। ये ऑफलाइन फॉर्म रहने वाले हैं और आप यहाँ पे लगभग सभी एलिजिबल हैं, 10th 12th वाले सारे एलिजिबल हैं। NHAI की तरफ से 50 पोस्ट हैं, जिसमें 13 जुलाई लास्ट डेट है। BSF की तरफ से 110 पोस्ट हैं, जिसमें 12 जुलाई को लास्ट डेट है। और जो BSF वाली नोटिफिकेशन है इसमें आपका स्पोर्ट्स कोटा मांगा गया है, ठीक है। तो आपके पास कोई नेशनल इंटरनेशनल लेवल का या स्टेट लेवल का यहाँ पे कोई सर्टिफिकेट होना चाहिए। WII की तरफ से 43 पोस्ट हैं, 10 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। Supreme Court ऑफ इंडिया ये जो है इसके लिए मैंने स्पेशल वीडियो बनानी थी, बट किसी कारण मैं नहीं बना पाया। और ये जो है 10 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। कल ही ये नोटिफिकेशन जो है आउट हुई है। और उसके बाद नवायल डॉकयार्ड में आप देख रहे हैं कि 338 पोस्ट हैं, 8 जुलाई जो है इसकी लास्ट डेट है। IREL में 92 पोस्ट हैं, 7 जुलाई इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। ये सारे नोटिफिकेशन को प्लीज़ एक बार देख लीजिएगा, उसके बाद मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कि कैसे आपने Apply करना है। ITBP में यहाँ पे आप देख रहे हैं 38 पोस्ट हैं, जिसकी लास्ट डेट जो है 7 जुलाई है। NLC में 35 पोस्ट हैं, जिसकी 7 जुलाई लास्ट डेट है। और ITBP में अनदर नोटिफिकेशन है जिसमें 248 पोस्ट है, 7 जुलाई इसकी लास्ट डेट है, ऑनलाइन ही Apply होगा। ऑयल इंडिया में 48 पोस्ट हैं, 4 जुलाई इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। तो आपने यहाँ पे मेरे ख्याल से ITBP में तो आप लगभग सभी एलिजिबल हैं, क्योंकि 12th पास वाले भी यहाँ पे एलिजिबल हैं। यहाँ पे नेक्स्ट हम बात करेंगे NPL की। NPL में आप देखेंगे 79 पोस्ट हैं, 3 जुलाई लास्ट डेट है। BIS में 46 पोस्ट हैं, 2 जुलाई को इसकी लास्ट डेट है। और रांची में आई रांची में सॉरी RIMS में पोस्ट हैं 237, जिसमें फर्स्ट जुलाई इसकी लास्ट डेट है। N M M sorry M N N I T में जो है 145 वैकेंसीज हैं, जिसकी 30 जून जो है लास्ट डेट है। तो आप पहले इन सब चीज़ों को सुनते जाइए, कहाँ पे कितनी पोस्ट हैं, उसके बाद आप देख लीजिएगा कि आप किस पोस्ट के लिए एलिजिबल होने वाले हैं। मैं आपको बताऊंगा पूरी डिटेल में। इंडियन एयर फोर्स में वैकेंसी है, एफ कैट के लिए एग्ज़ाम जो आता है वो भी ओपन है इस टाइम, और इसमें 238 वैकेंसीज हैं। 30 जून जो है इसकी लास्ट डेट है। ICMR में 27 पोस्ट हैं, 29 जो है जून को लास्ट डेट है। BEL में 29 जून को लास्ट डेट है, 21 पोस्ट हैं। IITM जो है 54 पोस्ट हैं और 28 जून को इसकी लास्ट डेट रहने वाले हैं। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे देख रहे हैं बी सी सी एल में थर्टी पोस्ट हैं, ट्वेंटी एट जून इसकी लास्ट डेट है। B E I C I L में आप देख रहे हैं वन ट्वेंटी थ्री पोस्ट हैं और अट्ठाईस जून इसकी लास्ट डेट है। D R D O R A C में फिफ्टी एट पोस्ट हैं जिसमें बी ई या बी टेक वाले एलिजिबल होते हैं। आप इसमें ट्वेंटी एट जून को लास्ट डेट देख सकते हैं। और अनदर डी आर डी ओ की नोटिफिकेशन है जिसमें फिफ्टी एट वैकेंसीज है, इसकी भी जो है अट्ठाईस जून को ही लास्ट डेट है। ठीक है, ये पीडीएफ जो है हमारे व्हाट्सएप में आपको देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम में देखने को मिल जाएगा अगर आप ज्वाइन हैं तो। यहाँ पे देखें आईआईटी भुवनेश्वर में 83 पोस्ट है जिसकी 24 जून को लास्ट डेट है। ई सी आई एल में, बी ई एल में जो है इनकी भी बहुत जल्दी लास्ट डेट आने वाली है। और यहाँ पे ख़ास मैं आपको बता दूँ कि आई ए आर आई में 462 वैकेंसीज है जिसकी 21 तारीख को लास्ट डेट होने वाली है। आप इसमें जाके ज़रूर Apply करिए। और यहाँ पे C S I R C L R I जो भी है इसकी 20 जून को लास्ट डेट होने वाली है और सत्ताईस सतासठ वैकेंसीज हैं। ये थी कुछ वैकेंसीज़ की डिटेल। और अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपने कैसे इसमें Apply करना है। देखिए, मैं सभी का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। हर पोस्ट के लिए कैसे आपने Apply करना है सभी का डायरेक्ट लिंक जो है आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और आपने क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, जिस पोस्ट के लिए आप Apply करना चाहते हो उस पोस्ट के लिंक के आगे क्लिक करके आप डायरेक्ट वहाँ पे पहुँच जाओगे। पूरी डिटेल्स आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नोटिफिकेशन आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुँच जाओगे आप, जो जो डिपार्टमेंट की वैकेंसीज़ के बारे में मैंने आपको बताया, क्योंकि बहुत सारे डिपार्टमेंट्स की वैकेंसीज़ को एक वीडियो में बताना और इन सभी की नोटिफिकेशन के साथ साथ आपको लिंक देना एक वीडियो में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बहुत लेंथी हो जाएगी वीडियो। तो मैंने ऐसे किया कि मैंने आपको शॉर्टकट में यहाँ पे सारी डिपार्टमेंट्स की वैकेंसीज़ को ला के रख दिया और जो जो आपको पसंद है डिपार्टमेंट जहां आप Apply करना चाहते हैं तो वहां पे आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे सारी डिटेल लिखी हुई है, वहां पे आप क्लिक करिए। जिस डिपार्टमेंट में आप Apply करना चाहते हैं उसके सामने जो लिंक होगा उसके ऊपर आप क्लिक करें और डायरेक्टली आप वहां पे पेज पे पहुंच जाएंगे। इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और प्लीज़ यार, अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत सपोर्ट करता है, बहुत मोटिवेट करता है। बहुत जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video. Bye bye.